Welcome to Robinhood Classes. Today we are going to learn and discuss one very important topic for the post of account assistant Panchayat, that is from first unit, Geography of Jammu and Kashmir. तो जैसे कि अगर आप अकाउंट असिस्टेंट से प्रिपेयर कर रहे हैं तो अकाउंट असिस्टेंट के सिलेबस में है ही है ये। अगर आप क्लास फोर्थ की पोस्ट के लिए भी कर रहे हैं उसके सिलेबस में भी geography of Jammu and Kashmir दिया हुआ है। तो गाइस जियोग्राफी होता क्या है? ज्योग्राफी जो है एक ऐसी फील्ड ऑफ साइंस है जो स्टडी करती है लैंड्स को, फीचर्स को, इनहेबिटेंट्स, फिनोमिना ऑफ अर्थ और प्लैनेट्स को। तो आज जो है हम इस चैप्टर में क्या करने वाले हैं, geography of Jammu and Kashmir पूरी स्टडी करने वाले हैं। कौन कौन से, कैसे कैसे इसके फीचर्स हैं, लैंड फीचर्स हैं, माउंटेन्स कितने हैं, rivers कितने हैं, इस माउंटेन्स और पासेस कितने हैं, इसके lakes कितनी हैं, ये सारा हमने एक ही वीडियो में लिया है। आपका इस वीडियो को देखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि एक ही जगह आपको सारा geography of Jammu and Kashmir नहीं मिलेगी। तो इस वीडियो में हमने क्या किया है, लगभग सारा कवर किया हुआ है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा जो आज का जो टॉपिक है, जैसे कि मैंने बताया general knowledge special reference Jammu and Kashmir, geographical geography of Jammu and Kashmir है, देखते रहिए।
I have you.
तो welcome guys, जैसे कि मैंने आपको बोला आज का जो हमारा टॉपिक है geography of Jammu and Kashmir है। तो geography of Jammu and Kashmir में पढ़ा क्या जाए, सारे बच्चे यही सोचते हैं पढ़ा क्या जाए, कहाँ शुरू किया जाए। तो हमने जो है ज्योग्राफी में क्या क्या लिया हुआ है, Geographical structure पूरा, इसी तरीके से physiographic division of Jammu and Kashmir वो भी लिया हुआ है, इस तरीके से rivers, lakes और glaciers हमने सब लिया हुआ है और विद मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स भी साथ साथ में हमने लिए हुए हैं। चलिए शुरू करते हैं, बिल्कुल बेसिक से शुरू करेंगे, बिल्कुल नीचे से जाकर कि Geographical structure शुरू करते हैं बिल्कुल बेसिक से। जैसे कि आपको पता है जम्मू, Ladakh और Kashmir यूटी हैं, northern most union territory of India. ये जो है नॉर्थ में पड़ती है, north northern most union territory of India. चलिए देखते हैं मैप पर। जैसे कि आपको पता हुआ है, पता है कि नॉर्थ कौन सा होता है, साउथ और ईस्ट। जैसे कि मैं बता देता हूँ, ये है जी जम्मू एंड Kashmir आपका ऊपर, ठीक है गाइस। तो ये जम्मू एंड Kashmir है ऊपर नॉर्थ में। तो इसी तरीके से नीचे आता है साउथ, इसी तरीके से यहाँ पे आता है ईस्ट और इसी तरीके से यहाँ पे आता है वेस्ट। तो आपका जम्मू एंड Kashmir कहाँ है, सबसे ऊपर चोटी पर, नॉर्थ पर। तो मैं इसलिए आपको ये डायरेक्शन बता रहा हूँ क्योंकि ऑब्जेक्टिव आया हुआ है, इसीलिए आगे मैं बताऊंगा कहाँ आया हुआ है। तो आपको ये याद रखना है कहाँ पर जम्मू एंड Kashmir पड़ता है, नॉर्थ में पड़ता है, ऊपर नॉर्थ है। इस तरीके से इस साइड आता है ईस्ट और इसी तरीके से यहाँ पर आता है साउथ और इसी तरीके से यहाँ पे आता है वेस्ट। तो ये आपको याद रखना है, बिल्कुल ऑब्जेक्टिव आता ही आता है यहाँ से। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं।
तो अब हमें दूसरी चीज़ हमें याद रखना बिल्कुल बेस से कि जम्मू एंड कश्मीर किस किस कंट्री और किस किस इंडियन स्टेट्स के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है। Jammu Kashmir and Ladakh is situated in the Himalayan mountains. ये कहाँ पर है? हिमालयन माउंटेन्स के बीच में सिचुएटेड है। And it shares border with the Indian states and and other countries. जैसे किस किस के साथ बॉर्डर शेयर करता है, सबसे पहले देखते हैं हम इंडियन स्टेट्स कौन कौन सी, हिमाचल प्रदेश और पंजाब। ऑब्जेक्टिव आ सकता है साउथ में, मैं आपको मैप में सिखा देता हूँ आगे। साउथ में हम किसके साथ बॉर्डर शेयर कर रहे हैं? साउथ में हम बॉर्डर शेयर कर रहे हैं हिमाचल और पंजाब के साथ। ये देखिए ऊपर नॉर्थ है, इस साइड आता है हमारा साउथ। तो साउथ में दो हैं, पंजाब है और हिमाचल प्रदेश है, जिनके साथ हम बॉर्डर शेयर कर रहे हैं। इसी तरीके से वेस्ट में आता है पाकिस्तान, और इसी तरीके से यहाँ पर क्या आता है, चाइना आता है हमारा नॉर्थ, ईस्ट में आता है हमारा चाइना, और ईस्ट में भी हमारा चाइना आएगा, और यहाँ पर तिब्बत भी आता है, तिब्बत के साथ भी हम करते हैं शेयर। और इसी तरीके से अफ़गानिस्तान भी यहाँ से आ रहा है, ठीक है गाइस, नॉर्थ वेस्ट पे भी अफगानिस्तान आ रहा है। तो हम किस किस के साथ, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, पंजाब और हिमाचल प्रदेश, इधर से तिब्बत और इधर से चाइना। तो ये सारी स्टेट्स हैं और कंट्रीज जिनके साथ हम अपना बॉर्डर शेयर करते हैं। आगे देख लेते हैं गाइस, तो आगे देख लेते हैं आगे क्या है। तो इस तरीके से जैसे कि मैंने बताया हम किस किस के साथ, हिमाचल, पंजाब, पाकिस्तान, पाकिस्तान से वेस्ट पे, अफगानिस्तान से नॉर्थ पे और चाइना से नॉर्थ और ईस्ट पे और तिब्बत से नॉर्थ ईस्ट पर। तो इन ये आपको याद रखना क्योंकि ऑब्जेक्टिव इसी में से आएगा। बेसिक से हम शुरू कर रहे हैं। देखा हमने कहा किस किस के साथ हम बॉर्डर शेयर कर रहे हैं अपना। तो ये रहा हमारा जम्मू एंड कश्मीर, इस तरीके से ये बॉर्डर वगैरह शेयर कर रहे हैं। अच्छा, फिर आपको ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है which country is in the west of Jammu and Kashmir. Objective आएगा, आप क्या बताएंगे वेस्ट में कौन सी, जैसे कि मैंने पीछे बताया वेस्ट पे तो पाकिस्तान है, जैसे आपको पता ही है। तो इसका आंसर क्या आएगा, पाकिस्तान। इस तरीके से कुछ भी पूछ सकते हैं आपसे, तो ऐसा ऑब्जेक्टिव आ सकता है, ध्यान रखिएगा। अच्छा, फिर आता है जी बताओ जी जम्मू एंड कश्मीर कितने लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड पर है। तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि ज्योग्राफी बैकग्राउंड से नहीं होते हैं, वो बोलते हैं लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड होता क्या है। तो लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड एक ऐसी इमेजिनरी लाइंस होती हैं, इसलिए बनाई होती हैं हमने वो ताकि हमें लोकेशंस पता लगे कि पूरी दुनिया ये जो ग्लोब है, ये अर्थ जियोइड शेप में जो है, हमें इस पूरे अर्थ में किस कौन सी कंट्री कहाँ है, हमें लोकेशन तो पता लगे। तो इन्होंने क्या कुछ नंबर से, जैसे आप मैप पे सर्च, सर्च करेंगे गूगल पे, वहाँ पर कुछ नंबर से नंबर्स भी आता है। जैसे आपने लिखा Jammu and Kashmir, Jammu and Kashmir के साथ वहाँ नंबर भी आता है। तो यही नंबर जो होता है ये लोकेशन बताता है। तो लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड वही नंबर्स होते हैं। तो हमें बताना है, ऑब्जेक्टिव में आएगा कि जम्मू एंड कश्मीर कितने लैटिट्यूड और कितने लॉन्गिट्यूड पर है। तो लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड तब आप बता सकते हैं जब आपको पता हो लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड होता क्या है। तो ये क्या लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड होती क्या है, ये इमेजिनरी लाइंस होती हैं। क्या होती हैं गाइस, ये लाइंस होती हैं। जैसे कि लाइंस हुई लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड लाइंस, मैं जैसे आपको बता देता हूँ, लैटिट्यूड हुई जो पैरेलल जाती हैं, जैसे कि ये है इक्वेटर, ये हमारा ग्लोब है तो ये बीच में इक्वेटर लाइन है जो ज़ीरो पे होता है। इस तरीके से ये जो लैटिट्यूडनल लाइंस होती हैं वो ऐसे दी होती हैं गाइस, ये दी होती हैं, ठीक है। ये ये पोल्स आ गए हमारे, इस तरीके से ये लैटिट्यूडनल लाइंस हैं। अब आपको पूछा जाएगा, अब अब लॉन्गिट्यूडनल लाइंस कौन सी होती हैं? लॉन्गिट्यूडनल लाइंस हुई सेम इसी तरीके से बनाएंगे, जो प्राइम मेरिडियन से जाती हैं, जो क्या होती हैं ऊपर से नीचे के लिए आती हैं, ठीक है गाइस, इनको बोला जाता है लॉन्गिट्यूड। ये किस लिए होती हैं हमारे लिए? ये लोकेशन बताने के लिए होती हैं। तो अब हमें बोलना है कि जम्मू एंड Kashmir कितने लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड, उससे पहले देख लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया जो लैटिट्यूडनल लाइंस होती हैं वो क्या करती हैं, लैटिट्यूडनल लाइंस जो होती हैं वो अर्थ को दो हिस्सों में डिवाइड करती हैं। जैसे कि यहाँ पर दो हिस्सों में किया, नॉर्थ और साउथ में, साउदर्न हेमिस्फीयर में। तो देखिए जैसे ये लैटिट्यूडनल लाइंस हैं बनी हुई थर्टी पर थर्टी सिक्सटी नाइन्टी, ठीक है। तो इसी तरीके से बाकी देखते हैं हम, जैसे कि ये जो लॉन्गिट्यूडनल है ये प्राइम पोल से शुरू हो रहा है प्राइम मेरिडियन के लिए, ये आती हैं लॉन्गिट्यूडनल। अब ये किस लिए लोकेशन बनाने के लिए मैंने आपको बताया। अब हमारा ऑब्जेक्टिव आता है कि ये कित ये जो है लाइन जम्मू एंड Kashmir के कितने लैटिट्यूड, तो आपको ऐसे ही ऐसे याद रखना है। जो लैटिट्यूड है जम्मू एंड Kashmir का वो है थर्टी टू डिग्री से लेके थर्टी सेवन तक। इसे लॉन्गिट्यूड जो है वो सेवेंटी फोर से लेकर एटी टू एटी थ्री तक है। आगे बता देता हूँ मैप पर, यहाँ से यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा जो लैटिट्यूड है वो यहाँ से थर्टी टू से जा रहा है हमारा, कहाँ से थर्टी सेवन तक। इसी तरीके से हमारा जो लॉन्गिट्यूड है वो जा रहा है सेवेंटी थ्री से लेकर एटी तक। तो ये आपको याद रखना है, बेसिक है, ये ऑब्जेक्टिव आएगा ही आएगा आपके एग्जाम में लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड का। आगे बढ़ते हैं तो आपको और चीज़ याद रखनी है, हमारा जो जम्मू एंड Kashmir है चार जोन्स में डिवाइड है, चार जोन्स में डिवाइड है। तो सबसे पहला जोन आता है kandibelt कहा जाता है। kandibelt वो एरिया होता है माउंटेनियन माउंटेन माउंटेनियस और सेमी माउंटेनियस प्लेन्स कहा जाता है kandibelt को। तो प्लेन एरिया हमारा कहाँ है, वो जम्मू साइड है। तो आपको ऐसे ही याद रखना है, प्लेन जम्मू में और पहाड़ पहाड़ कहाँ है, Kashmir में है। तो देखते हैं kandibelt में कौन कौन से एरिया आते हैं, वो आता है जम्मू का, अखनूर का और सांबा का, और जो भी ब्लॉक्स हैं जम्मू डिस्ट्रिक्ट के वो आते हैं kandibelt में। इस तरीके से कठुआ, हीरानगर और ब्लॉक्स ऑफ कठुआ डिस्ट्रिक्ट किसके अंदर आते हैं, kandibelt में। ऑब्जेक्टिव आ सकता है, बताओ जी सांबा किस किस बेल्ट में पड़ता है, आपको पता होगा यार सांबा तो प्लेन है, तो वो आता है जम्मू kandibelt में। तो इसी तरीके से आपको याद रखना है। तो ये था हमारा पहला kandibelt. kandibelt के बाद दूसरा जोन जो है हमारा वो था kandibelt का मैप दिखा देता हूँ। ये रहा हमारा kandibelt गाइस, ये हमारा kandibelt है। तो ये हमारा kandibelt का रीजन है, कौन सा, ये वाला है हमारा kandibelt, Jammu region plain area. तो kandibelt के बाद आगे देखते हैं हम दूसरा कौन सा है, दूसरा है shiwaliks, Shivalik range कौन सी है, शिवालिक रेंज कहाँ शुरू होती है? ना, kandibelt मैंने आपको बता दिया जम्मू लोवेस्ट रीजन में, उसके ऊपर क्या आता है शिवालिक रेंज। शिवालिक में आता है मीरपुर एरिया, रियासी का, उधमपुर का, जम्मू का और कठुआ का एरिया आता है। गाइस अगर आपको ये अभी समझ, ये जोन समझ आ गया, आपको पूरी ज्योग्राफी आगे समझ आ जाएगी। तो सबसे पहले kandibelt एरिया आपने देखा, जम्मू के प्लेन्स, उसके बाद शिवालिक एरियाज, शिवालिक पंजाब से शुरू होता है फिर यहाँ जम्मू पे मिलता है। चलिए देखते हैं शिव, ये शिवालिक रेंज कहाँ से शुरू होती है। तो ये शिवालिक रेंज है, यहाँ पर मैंने मैप में देख सकते हैं आप शिवालिक रेंज। तो ये रही शिवालिक रेंज, शिवालिक रेंज ये रही, इसमें एरिया आते हैं कठुआ, उधमपुर, रियासी। तो ये आपको याद रखना है शिवालिक रेंज कहाँ पर है, ताकि आपको पता लग जाए। तो शिवालिक रेंज में मैंने आपको एरियाज बता दिए कौन को, मीरपुर, रियासी, उधमपुर, ऑब्जेक्टिव आ सकता है। अच्छा, the mountains of Kashmir valley in Pir Panjal range, आपको पता ही होगा। सबसे पहले हमने हमने सबसे पहले अभी पढ़ी कौन सी रेंज पढ़ी हमने, kandibelt जम्मू रीजन का। उसके बाद हमने शिवालिक, जैसे कि अगर आपको याद रखने के लिए मैं बता देता हूँ, सबसे पहले आएगी फिर यहाँ पर हमारी kandibelt, kandibelt के ऊपर आएगी हमारी ये शिवालिक, शिवालिक के ऊपर आएगा हमारा आ, ये पीर पंचाल रेंज, पीर पंचाल के बाद बीच में आएगी Kashmir वैली, फिर आते हैं हमारे हिमालयंस, फिर Ladakh, और इसी तरीके से Ladakh प्लेट्यूज वगैरह वगैरह आते हैं उसके ऊपर। ठीक है गाइस, ये आपको ऐसे ऐसे ही याद रखना है। तो फिर द फिर पीर पंजाल रेंज वो रेंज होती है जो जम्मू को Kashmir से अलग करती है, जैसे कि मैंने आपको बताया पीर पंजाल रेंज मैंने अभी बताया आपको, पीर पंजाल रेंज ये है, तो बीच में Kashmir और इस इधर से, तो ये क्या करती है, सेपरेट करती है जम्मू को Kashmir. ये जम्मू, बीच में पीर पंजाल रेंज और उस साइड Kashmir. तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है ऐसे ही। इसी तरीके से हम देखते हैं आगे पीर पंजाल रेंज जो separate Jammu from the Kashmir valley. फिर जम्मू रीजन जो ज्योग्राफिकली एट सब रीजन्स में रिवर तवी, कंडी प्लेन्स, शिवालिक्स, ये सारी आपको याद रखनी है। Gundo valley, Padder valley and Warwan valley, ये सारे जम्मू रीजन में आते हैं। अच्छा, जो tibetanteact और Ladakh और करगिल मैंने आपको बताया, आगे आपको मैं मैप दिखाता हूँ, आपको समझ आ जाएगी। तो इसी तरीके से यहाँ आप मैप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने बताया हुआ शिवालिक सबसे नीचे, शिवालिक के बाद आता है हमारा पीर पंजाल, पीर पंजाल के बाद यहाँ Kashmir, Kashmir के बाद यहाँ आता है ग्रेटर हिमालयाज, फिर ज़ंस्कार और Ladakh. ये मैप आपको एज एज एन आपको याद रहना चाहिए, क्योंकि तभी आप आगे physical physical features of Jammu and Kashmir समझ पाएंगे। तो आगे देखते हैं गाइस। तो अच्छा, जो टोटल एरिया और ये भी ऑब्जेक्टिव में आता है, बताओ जी टोटल एरिया हमारी स्टेट का कितना है। तो सबसे पहले गाइस आपको पता होना चाहिए हमारे जो इंडिया का टोटल एरिया जो है, हमारा इंडिया जो टोटल एरिया हमारा इंडिया का जो है वो थ्री पॉइंट, टोटल एरिया हमारे इंडिया का total area इंडिया का। तो टोटल एरिया इंडिया का जो है वो है 3.28 मिलियन, 3.28 मिलियन। ठीक है गाइस, इसी तरीके से हमारी जो कंट्री है हमारी वो seventh largest in the world area wise में। अगर हम एरिया वाइज देखें सेवेंथ लार्जेस्ट है, याद रखिएगा सेवेंथ लार्जेस्ट है एरिया वाइज। ये आप लिख लीजिए, ऑब्जेक्टिव आपके काम आएंगे। सेवेंथ लार्जेस्ट है area, area wise, seventh largest है एरिया वाइज हमारी जे एंड के। और इसी तरीके से हम देख रहे हैं, और इसी तरीके से टोटल एरिया हमारे जो जम्मू एंड Kashmir का है, जो टोटल एरिया वो है two hundred and twenty two thousand two hundred and thirty six square kilometre. इसे आप याद रख लीजिए अपने दिमाग में बिल्कुल, क्योंकि ऑब्जेक्टिव आ सकता है। Of which seven eight one one four square kilometre is under the illegal occupation of Pakistan and three seven triple five square kilometre under China. तो इन्होंने चाइना, चाइना जैसे अभी भी लगा हुआ है, आ, इसी तरीके से पाकिस्तान ने भी सीड किया था। वो जो आज़ाद Kashmir वाला एरिया है, अक्साई चीन पाकिस्तान चाइना ने लिया है। In addition to this five one eight zero square kilometre of J and K was illegally ceded by China by Pakistan under March 1963 Sino India border agreement. तो इस तरीके से ये है टोटल एरिया, आपको याद रखना है। इसमें आगे देखते हैं जल्दी से, क्योंकि बहुत लंबा सेशन है, आपको क्या है बस बने रहना है। तो आगे देख लेते हैं हम। तो इसी तरीके से ये बता देता हूँ, जम्मू सबसे नीचे, Kashmir यहाँ पर और Ladakh यहाँ पर। आपको ये याद रखना है, जहाँ ऊपर किस करीमाइन कलर में और Ladakh और किस कलर में है। आगे देख लेते हैं ये। अब यहाँ पर आपको याद रखना है एज सच, इधर से भी ऑब्जेक्टिव आया हुआ है पेपर में एक बार, आपको बताना है यहाँ पर कि जो ये लाइन वाइज है, जैसे कि यहाँ पर जो है हमारा नॉर्थ है, आप जी नॉर्थ है और यहाँ पर क्या है साउथ है। तो वहाँ पूछेंगे बताओ जी लाइन वाइज बताओ सबसे पहले ऊपर क्या आता है। आप बोलोगे सबसे पहले ऊपर कैराकोरम रेंज आती है, फिर Ladakh, फिर ज़ंस्कार माउंटेन आते हैं, फिर इस तरीके से ग्रेटर हिम ग्रेटर हिमालयाज़ की लाइन निकलती है यहाँ से, ग्रेटर हिमालयाज़ के बाद Kashmirvalley बीच में, फिर pirpanjalrange, फिर shiwaliks range आती है लास्ट में। बिल्कुल लाइन वाइज आपको पूछा जाएगा, बताइए। तो ये आपको लाइन वाइज बिल्कुल ऐसे ही याद रखना है क्योंकि ये पेपर में आ सकता है। तो आगे देखते हैं। अच्छा, जो टोटल पॉपुलेशन Jammu and Kashmir है वो 50 मिलियन है 2009 के सेंसस में। इसी तरीके से उन्नीस में कितनी थी, और सेक्स रेशो 889 फीमेल्स हैं पर थाउजेंड मेल्स में, और लिटरेसी रेट 66.7% है। अच्छा, आपको पता ही होगा अभी तो यूटी बन चुके हैं, तो जम्मू जम्मू के टेन डिस्ट्रिक्ट हैं, Kashmir के टेन डिस्ट्रिक्ट हैं और लेह और करगिल Ladakh रीजन के हैं। तो अब मैंने जो क्या किया है, हमने हमने जम्मू रीजन के पूरे लिए हुए हैं, जम्मू डिवीज़न के एरिया, Kashmir डिवीज़न के एरिया और Ladakh के, उनके बारे में थोड़ी थोड़ी इन्फॉर्मेशन, क्योंकि इससे भी पेपर में आ सकता है, क्योंकि पूरी जियोग्राफी आपको कहीं नहीं मिलेगी इस वीडियो के अलावा, मुझे लगता है। आप प्लीज़ देखते रहिए इसे। तो डोडा डिस्ट्रिक्ट के बारे में हम छोटी छोटी मोटी मोटी बातें लेंगे, जैसे कि वहाँ डोडा डिस्ट्रिक्ट अठारह तहसील है, वहाँ पर अठारह तहसील के बाद लिटरेसी रेट sixty four point sixty eight percent है और टोटल पॉपुलेशन है वहाँ पर four zero nine nine three six. अच्छा, फिर चार सौ छः विलेजेस हैं वहाँ पर और इस तरीके से एट तहसील्स हैं ये। और नंबर ऑफ पंचायत कितनी है? 232। आपको मोटी मोटी चीज़ें याद रखनी जल्दी, क्योंकि बहुत लंबा ये वीडियो है। फिर जम्मू डिस्ट्रिक्ट की बात करें, the capital move to Srinagar city in the summer, आपको बिल्कुल पता है गर्मियों में कैपिटल कहाँ होती है और सर्दियों में कहाँ होती है। तो लार्जेस्ट सिटी जम्मू है हमारी जम्मू Kashmir में। अच्छा, लिटरेसी 83.45 सबसे ज़्यादा अगर लिटरेसी रेट कहीं है वो जम्मू में। अच्छा, फिर सात सब डिवीजन्स हैं इसके और बारह तहसील्स है जम्मू में और ट्वेंटी ब्लॉक्स हैं। कठुआ डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें, कठुआ में एट ब्लॉक्स हैं और पाँच सौ बारह विलेजेस हैं। लिटरेसी रेट इतना है seventy three point zero nine percent, ग्यारह तहसील्स हैं वहाँ पर। और किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें हम तो किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट जो है चिनाब रिवर पे सिचुएटेड है और तेरह ब्लॉक्स हैं वहाँ पर और हर एक ब्लॉक में पंचायत है। तो ये था किश्तवाड़ के बारे में और ट्वेल्व पंचायत नीचे भी दी हुई इनकी पूरा कुछ किश्तवाड़ के बारे में मोटी मोटी चीज़ें लेते हैं। लिटरेसी रेट 56.2 परसेंट और टोटल पॉपुलेशन 23069। आपको मोटी मोटी नहीं, आपको बिल्कुल उतारना है कॉपी पर, हम आपको ऊपर ऊपर से बताएंगे। तो हमने आप इसका स्क्रीनशॉट उठा लिखते रहिए। इस तरीके से पुंछ डिस्ट्रिक्ट की बात करें, वहाँ छः तहसील हैं। छः तहसील के बाद वहाँ पर टोटल जो वन सेवेंटी नाइन विलेजेस हैं और sixty six point seventy seventy four percent वहाँ का लिटरेसी रेट। रजौरी की तेरह तहसील्स और इस तरीके से वहाँ पर लिटरेसी रेट sixty eight point seven percent. फिर रामबन डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें, वहाँ पर जो है एट तहसील्स हैं और 116 सेंसस विलेजेस हैं और 127 रेवेन्यू विलेजेस हैं और पंचायत हल्काज और कितने 124, लिटरेसी 54.27। रियासी डिस्ट्रिक्ट की बात करें, टेन तहसील्स हैं और 24 नायबात हैं और 12 डेवलपमेंट ब्लॉक्स हैं, 147 पंचायत है, तहसील रही इनकी, ब्लॉक्स ये रहे इनके। सांबा डिस्ट्रिक्ट की बात करें हम, फोर ब्लॉक्स सांबा विलेजपुर, इसी तरीके से ईच ब्लॉक जीरो पंचायत है वहाँ पर और लिटरेसी 81.41 परसेंट। उधमपुर की बात करें हम, वहाँ पर तहसील्स जो है वहाँ पर सेवन तहसील्स हैं और सेवन ब्लॉक्स हैं। इस तरीके से ईच ब्लॉक का नंबर ऑफ पंचायत और लिटरेसी रेट भी अच्छा है seventy three point four nine percent. अच्छा, आपको ऑब्जेक्टिव आया हुआ है ये पेपर में, इसलिए मैंने ये यहाँ पे लिखा हुआ है। ऑब्जेक्टिव आएगा, बताओ जी किस जगह को कहा जाता है lands of lands and lands of lakes and the rivers, तो वो कहा जाता है Kashmir को, याद रखिएगा। ऑब्जेक्टिव आता है ये छोटे छोटे। Kashmir की बात करें सबसे पहले अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पर क्या है जी, अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में जो है इसमें जो है हमारे पास सेवन ब्लॉक्स हैं और इसी तरीके से वहाँ पर जो है नंबर ऑफ पंचायत्स भी हैं। Literacy rate sixty point six nine percent है। बंडीपुरा की बात करें, वहाँ पर जो है सेवन तहसील्स हैं और थ्री विधानसभा कॉन्स्टिट्यूंसीज़ हैं। और बारामूला डिस्ट्रिक्ट की बात करें, डिस्ट्रिक्ट कंप्राइज सिक्सटीन तहसील और इसी तरीके से ट्वेंटी सिक्स ब्लॉक्स हैं वहाँ पर और हर एक ब्लॉक में पंचायत है। इसी तरीके से बडगाम की बात करें हम, बडगाम डिस्ट्रिक्ट की, वहाँ पर जो है याद रखना ऑब्जेक्टिव आएगा, it is a district with the highest amount of Shias found in the Kashmir valley. सबसे ज़्यादा शिया बडगाम डिस्ट्रिक्ट में मिलते हैं। तो यहाँ पर भी पंचायत है और एट ब्लॉक्स है यहाँ पर सब और सेवन तहसील्स हैं। आल्सो कॉल्ड, बहुत important, also called as land of springs, ये मिस नहीं करना है आपको, ये बिल्कुल लिखने। बडगाम को लैंड ऑफ स्प्रिंग्स भी कहा जाता है, ऑब्जेक्टिव आ सकता है, ये याद रखिएगा।
बडगाम की बात अगर बात करें, गांदरबल डिस्ट्रिक्ट सेवन तहसील्स हैं। और आगे देखते हैं फिर कुलगाम की बात करें, एट ब्लॉक्स हैं और सेवन एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट तहसील्स हैं। कुपवाड़ा की बात करें आप, विधानसभा पाँच कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं और लिटरेसी रेट सेवेंटी फाइव सिक्सटी परसेंट है। पुलवामा डिस्ट्रिक्ट की बात करें, एट तहसील्स हैं। अगर कहीं गलती हुई आप कमेंट सेक्शन में भी डाल सकते हैं, आपने यहाँ पे भी गलत बोला। फाइव डेवलपमेंट ब्लॉक्स हैं वहाँ पर। शोपियान की बात करें, शोपियान बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ऑब्जेक्टिव आएगा इसलिए हमने मेंशन किया है। शोपियान की अगर बात करें, comes under the pirpanjalrange आता है, which it is very cold in winter. Shopian is also known as apple town of Kashmir, इसे एप्पल टाउन ऑफ Kashmir कहा जाता है। किसको? शोपियान को। याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव आ सकता है, एप्पल टाउन ऑफ Kashmir किसे कहा जाता है। श्रीनगर की बात करें, Srinagar second most populous district in the union territory of Jammu and Kashmir. Srinagar district two sub division, Srinagar west and Srinagar east. सात तहसील हैं वहाँ पर और फोर ब्लॉक्स हैं। इसको भी कहा जाता है, एक नाम से जाना जाता है इसको, इसको कहा जाता है, इसको कहा जाता है Venice of, Venice of east, Venice of east, Venice of east कहा जाता है किसको? श्रीनगर। इसकी ब्यूटी, ब्यूटी है इतनी, तो इसे क्या कहा जाता है? वेनिस। आगे देखते हैं, फिर आता है Ladakh. Ladakh जो है अब रीऑर्गेनाइजेशन यूटी बन चुका है, अब लेफ्टिनेंट गवर्नर के अंडर होता है ये, और divided into two district, Kargil और लेह, इतनी पॉपुलेशन इनकी, ठीक है गाइस, देख लीजिए आप, उतार लीजिए, इतना एरिया भी चाहिए। अच्छा, अब कुछ चीज़ें इनके बारे में याद रखनी है आपको, जैसे कि Ladakh जो है उसे मूनस्केप भी कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव आया हुआ है। Ladakh region is also moonscape. Ladakh is the highest place on earth, ये भी याद रखिएगा, with the average altitude of बारह हज़ार feet. It hardly gets any rain, इधर रेन मुश्किल से पड़ती। अच्छा, the Leh district in nine block six six also called, अच्छा लेह, जैसे मैंने आपको बताया Ladakh को कहा जाता है मूनस्केप, इसीलिए लेह को कहा जाता है the red land and land of broken moon. Objective आ सकता है। The Kargil has three tehsil, ठीक है गाइस, आगे देखते हैं। अच्छा, फिर यहाँ पर ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है इनके लिए, जैसे कि Ladakh के लिए अलग और करगिल के लिए अलग। तो ये क्या करते हैं, पंचायत के साथ मिलकर आ, काम करते हैं, तो अभी भी एग्जिस्ट कर रही हैं, अगर नहीं कर रही हैं आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अच्छा, आपको ऑब्जेक्टिव आ सकता है कि बताइए which town of Jammu and Kashmir is known as the apple town. मैंने जैसे पीछे बताया वो सोपोर को कहा जाता है apple town of Jammu and Kashmir. Objective आ सकता है ये। फिर आगे बढ़ते हैं हम अब physiography, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो हमने physiography को क्या किया हुआ है जम्मू एंड Kashmir की, हमने जम्मू Kashmir की physiography को हमने चार हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है। जैसे कि तीन हिस्से जो हैं वो sub Himalayan part of Jammu Kashmir में आएंगे, जैसे कि द आउटर हिमालयाज, बाहरी हिस्से, shiwaliks जैसे पीछे बताया मैंने मैप में, और लोअर और मिडल हिमालयाज। फिर भी उसके बाद Kashmir वैली लाइन से है, Kashmir वैली ऊपर से Kashmir वैली के बाद ग्रेटर हिमालय, तो फिर the plateaus of Ladakh. इनके बारे में हमने लिया हुआ है, आप देखते रहिए आगे। चलिए देखते हैं इनके बारे में। physiography, फिजिकल फीचर्स देखते हैं हम अपनी जम्मू एंड Kashmir स्टेट के। तो फिजिकल फीचर्स से जाने से पहले जो पीछे मैंने मैप बताया था दोबारा देख लीजिए। shiwalikrange कहाँ आती है, shiwalikrange के बाद हमने देखा यहाँ पर Pir Panjal range, Pir Panjal range के बाद यहाँ Kashmir वैली, फिर ग्रेटर हिमालयाज, फिर ज़ंस्कार रेंज और Ladakh रेंज। ये आपको बिल्कुल ऐसे ही याद रखने क्योंकि ऑब्जेक्टिव आएगा ही आएगा, आपको पता होना चाहिए फिजी फिजिकल फीचर्स। अच्छा, फिर सबसे पहले आउटर प्लेन्स, आउटर प्लेन्स हुए गाइस, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए आउटर प्लेन्स हुए क्या। आउटर प्लेन्स जो हुए गाइस वो हुए आउटर प्लेन्स जो होते हैं गाइस ये होते हैं आउटर प्लेन्स। जैसे कि ये वाला हिस्सा है आउटर प्लेन्स का, बाहरी हिस्सा, जम्मू एंड Kashmir का बाहरी हिस्सा जो है आउटर प्लेन्स है। तो आउटर प्लेन्स में देख लेते हैं अब ये कैसे बने और क्या क्या फीचर्स हैं इसके। और ये कहाँ से एक्सटेंड होते हैं? कठुआ से, कठुआ साउथ से आते हैं ये, थ्रू हीरा बागर से और बिश्ना से, अखनूर से, बम्बर से up to Mirpur in the west. ये बिल्कुल ऐसे ही याद रखना है आपको। आउटर प्लेन्स के एरिया कौन कौन से, बाहरी हिस्से मैंने जैसे बताया आपको मैप पे, तो ये आपको याद रखना है बिल्कुल। जो मीरपुर और भिम्बर है ये पाकिस्तान का आज़ाद Kashmir का अब हिस्सा है, पहले इंडिया का ही था। In the opinion of Oldham the depth of the alluvial of Indo Gangetic plain is four forty six hundred metres near its northern limit. ठीक है guys, the alluvial plains, alluvial कैसे बनते हैं ये? आ, पानी का जब rivers वगैरह आते हैं ये माउंटेन से, तो वहाँ पर नीचे वाला एलुवियल बन जाता है पत्थर और मिट्टी से, ये यही बनाता है आउटर प्लेन्स को। और फाउंड द डिपोजिट किससे? चिनाब, तवी और रिवर और ट्रिब्यूटरीज से बना है ये। अच्छा, इसकी वेड्थ कितनी है plain? It varies from seven to thirty kilometre. The height of this well drain plains varies between three twenty five to three fifty metres. Outer plains के बारे में एक चीज़ जान लेते हैं हम, situated in the vicinity of Shiwaliks, ये shiwaliks के नीचे हैं। सबसे पहले मैंने जैसे मैप पर पीछे बताया आपको कहाँ है ये, shiwaliks के नीचे हैं ये आउटर प्लेन, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया shiwaliks के नीचे हैं ये आउटर प्लेन्स यहाँ पर। तो ये जो शिवा इस नीचे हैं, अच्छा, और यहाँ पर नुमेरियस हिल टोरेंट्स मिलते हैं, locally known as khads. Hill torrents हुए क्या गाइस? हिल टोरेंट जैसे आपको पता होना चाहिए हिल टोरेंट्स होते क्या हैं। अगर आप एक गुफा देखें, गुफा कैसी होती, ऐसी होती है और पीछे से गुफा, यहाँ से अंदर जाते हैं गुफा में। अगर इस गुफा का हम छत निकाल दें, बिल्कुल इस छत को काट दें, मतलब ऐसा ऐसे खड बने होते हैं। अगर गुफा ऐसे होते हैं खड, ठीक है। तो ये खड कैसे बनते हैं? जब ये ऊपर से पानी गिरता है ये रिवर से, तो यहाँ पर क्या हो जाता है, फिर जब ये सूख जाता है पानी तो ये ये जो खड जो होते हैं वो ऐसे बने होते हैं, इसीलिए इनको लोकल लैंग्वेज में खड कहा जाता है। तो इनको रिवाइंस भी कहा जाता है, रिवाइंस। तो आपको ऑब्जेक्टिव आएगा, बताओ जी किस एरिया में रिवाइंस पाए जाते हैं, तो आप बोलेंगे रिवाइंस जो पाए जाते हैं आउटर प्लेन्स में में पाए जाते हैं। रिवाइंस कैसे बनते हैं मैंने आपको बता दिया, खड बनना। तो इस तरीके से दूसरा shiwaliks आता है। shiwaliks जो है एक प्लेन कहाँ से राइज होता है? पंजाब से राइज होता है और commencing with a gentle slope from Jammu attain about 600 meter in altitude then end abruptly in the steep almost perpendicular escarpments inwards. तो शिवालिक जो है ये जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ ये कहाँ से शिवालिक होता क्या है, ये है गाइस शिवालिक्स, जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, शिवालिक्स जो रेंज है ये इंदस से शुरू होती है, यहाँ ब्रह्मपुत्रा तक जाती है। ठीक है गाइस, ये है शिवालिक रेंज, ये आपको बिल्कुल ऐसे ही याद रखनी है। तो शिवालिक रेंज जो है, जैसे मैंने आपको बताया, शिवालिक जो है पंजाब से राइज होती है, पंजाब से। और जैसे मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि ये शिवालिक जो है यहाँ पंजाब प्लेन से राइज हुई, पंजाब प्लेन से क्या करती है, कोमेंसी एक जेंटल स्लोप लेती है from the Jammu attain about six six hundred metre का इसका अल्टीट्यूड ले लेती है, सिक्स हंड्रेड मीटर का अल्टीट्यूड ले लेती है ये। ठीक है इस जम्मू जम्मू पंजाब के प्लेन से सिक्स हंड्रेड मीटर का अल्टीट्यूड लेना इसने, सिक्स हंड्रेड मीटर का अल्टीट्यूड जब भी ले लेती है, then abruptly in the steep steep towards नीचे चले जाती है और परपेंडिकुलर एस्कार्मेंट इनवर्ड्स बना लेती है। ठीक है गाइस, इसको बोलते हैं हम शिवालिक्स। शिवालिक्स रेंज कैसे बनती है। तो the width of Shivaliks twenty to fifty kilometre and height about sea level between 600 to 1220 metre in the state Jammu and Kashmir. The rock Shivalik dispose in the parallel folded zone, ये पैरेलल फोल्डेड जोन में होते हैं इसके रॉक्स। अच्छा, the latitude valley of lesser Himalayas and Shivaliks are known as duns. तो जैसे कि लेसर हिमालयज और शिवालिक्स के बीच में जो भी वैली आती है उन्हें कहा जाता है डून्स। तो डून्स मैं आपको बता देता हूँ, अगर हमने मैप में देखा है लेसर हिमालयाज़ जो यहाँ पे लेसर हिमालयाज़ हैं गाइस, लेसर हिमालयाज़, लेसर हिमालयाज़ और शिवालिक्स के बीच में ये जो वैली इन, इनको डून कहा जाता है। जैसे कि उधमपुर और, और जैसे कि बाकी जगहों पर भी हैं, जैसे कि देहरादून वगैरह। तो डून्स मैंने आपको बता दिया, डून्स कौन सी हुई, तो डून्स एरिया वो हुए जो बीच में होते हैं, किनके लॉन्गिट्यूडनल वैली होती है जो लेसर हिमालय शिवालिक्स के बीच में। अच्छा, हिली सॉइल होती है और सेक्रेसिटी ऑफ वाटर होता है। यहाँ पर गुजर्स रहते हैं, दुदाई गुजर कहा जाता है जिन्हें। Jammu situate, Jammu city situated in the southern slope of Shivalik. Jammu जो है साउदर्न ऑब्जेक्टिव आएगा, कौन सी सिटी जो है साउदर्न स्लोप ऑफ शिवालिक्स में है, वो जम्मू सिटी हो। उसके बाद ये मैंने आपको बताया शिवालिक्स के बारे में। अच्छा, तो मिडिल हिमालय, उसके बाद लेसर हिमालयज आते हैं। जो मिडिल हिमालय उन्हें लोकल लैंग्वेज में पहाड़ कहा जाता है। इन राइज करते हैं three six zero zero four six zero zero metres and have width of sixty metre near Rajouri. तो ये मिडिल हिमालयज उसके बाद आते हैं ऊपर। तो ये कहाँ कहाँ से पास एरिया याद रखिएगा गाइस, जानते हैं हम थोड़ी बोरिंग है लेकिन आपको एरिया बिल्कुल याद, जैसे कि मलोठी, महादेव, चिनेनी, कुद, बटोट, गूल, गुरा, रजौरी, पुंछ। अच्छा, काली कुंडी ग्लेशियर भी यहाँ पर मिलता है, काली कुंडी ग्लेशियर भी यहाँ पर मिलता है। तो हमने जम्मू रीजन के तीनों कर दिए कंप्लीट। जैसे कि हमने जम्मू रीजन को डिवाइड किया था, तो जम्मू रीजन में सबसे पहले हमने पढ़ा आउटर हिमालय, आउटर के बाद हमने पढ़े शिवालिक, शिवालिक्स के बाद द मिडल, जिन्हें क्या कहा जाता है लोकल लैंग्वेज में पहाड़ी भी कहा जाता है। तो ये हमने तीन कर लिए। अब आगे बढ़ते हैं हम Kashmir के पास। तो the valley of Kashmir जो है वो कहाँ पर है, हिमाद्री और पीर पंजाल माउंटेन रेंज के बीच में आती है। हिमाद्री जिसे ग्रेटर हिमालयस कहा जाता है, और पीर पंजाल रेंज के बीच में जो आती है तो उसे कहते हैं हम, आपको मैं दिखा देता हूँ मैप पर।
इसी तरीके से यहाँ पर है गाइस, जैसे ये पीर पंजाल रेंज है और इनके बीच में जो है हिमाद्री और पीर पंजाल रेंज के बीच में जो वैली आती है उसे कहा जाता है Kashmir वैली। ये आपको बिल्कुल याद रखना है ऐसे ही, क्योंकि ऑब्जेक्टिव आता ही आता है। आगे बढ़ते हैं, Kashmir वैली के बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा, जैसे मैंने आपको बता दिया, क्योंकि ऑब्जेक्टिव आएगा, आपको पूछा जाएगा बताइए Kashmir वैली किन के बीच में है, तो वो है हिमाद्री और पीर पंजाल के बीच में। मैंने जैसे आपको बता दिया किन माउंटेन्स के बीच में वैली होती ही है, बीच में, पहाड़ों के बीच में। The valley of Kashmir is nestled in the northern western floors of Himalaya in the transverse valley surrounded on the sides of high mountain ranges के बीच में होती है और स्नो कवर्ड लॉफ्टी पीक्स होते हैं। तो rising in the height of five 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 zero on the north east with the Banihal pass Jawahar tunnel provides an exit from the valley, वो एग्जिट देता है। अच्छा, within the valley there are three important sites, namely Lidder valley, Sindh valley और लोलाब वैली। लिडर वैली जो होती है वो अनंतनाग टू पहलगाम है, याद रखिएगा। जो कहाँ से है लिडर वैली, अनंतनाग टू पहलगाम। इस तरीके से सिंध वैली जो है गांदरबल टू जोजिला पास से है सौ किलोमीटर, और लोलाब जो है fertile oval shaped valley situated in the north west side of Kashmir. It is about twenty five kilometre long and five kilometre wide. Objective आ सकता है। अच्छा, अब आपको ऑब्जेक्टिव ऐसा पूछा जाएगा, between which mountain ranges in the Kashmir valley is located, वो हिमाद्री और पीर पंजाल रेंज के बीच में आती है। ऑब्जेक्टिव जैसे पीछे मैंने बता दिया आपको। इस तरीके से फिर आते हैं ग्रेटर हिमालयज, उसके ऊपर आस्ता नीचे से हम ऊपर जा रहे हैं, तो ग्रेटर हिमालयज और द इनर हिमालयज, तो ये पीर पंजाल और Dhauladhar range in the more lofty mountain ranges of the inner most of the Himalaya rising above the, तो in the north Kashmir ranges offshoot of the Zanskar range आती है, which from the northern eastern border of valley of Kashmir. The Zanskar range there are few peaks which are highest between four five zero zero six one zero zero means above sea level, तो इसकी हाइट इतनी होती है, जैसे कि ज़ंस्कार रेंज आती है इसमें ग्रेटर हिमालय में। तो ग्रेटर हिमालय के बाद आता है हमारे Ladakh plateau. Ladakh is one of the loftiest inhabitant regions of the world. इसे इंपॉर्टेंट याद रखना क्यों है आगे बताता हूँ। In short but warm summer enable to few grains and few crops यहाँ पर उगते हैं। Owing to the great aridity of the atmosphere the climate is one of the four C extremes from burning heat of the sun the desert of several degree blowing freezing point at night. वहाँ पर uh, सर्दी बहुत हो जाती है और गर्मी भी होती है वहाँ पर। Here we found some the world highest peak, जैसे कि जो ग्रेटर हिमालयज हैं वो सिक्स वन जीरो मीटर। अच्छा, फिर आती है माउंट के टू, याद रखिएगा second highest peak in the world mount K two है, वो कैराकोरम रेंज पर Ladakh में मिलती है। फिर नंगा पर्वत हमारा, उसकी इतनी हाइट होती है, Kashmir हिमालयज में मिलती है। फिर गुशेर बुरुम, ये कैराकोरम रेंज पर आती है। ऑब्जेक्टिव आ सकता है, बताओ जी गुशेर बुरुम किस आ, किस रेंज में आती है, वो कैराकोरम में आती है। अच्छा, नंगा पर्वत Kashmir हिमालय में। अच्छा, माउंट एवरेस्ट जैसे कि सबको पता है हाईएस्ट माउंटेन है इन द वर्ल्ड में, ये भी आपको याद रखना, ऑब्जेक्टिव आ सकता है। अच्छा, आपको ऐसे ऑब्जेक्टिव आएंगे, बताओ जी highest mountain in the world कौन सा है, तो आप बोलोगे माउंट एवरेस्ट, इसकी हाइट eight eight four eight metres. अच्छा, हाईएस्ट पॉइंट इन इंडिया कौन सा है, कंचनजंगा हाईएस्ट पॉइंट। इसी के second highest peak in the world कौन सी, mount K two eight six one five metres. अच्छा, क्लाइमेट कैसा रहता है हमारे जम्मू एंड Kashmir में, ये थ्योरी is is not matter, ये मैटर नहीं करती है हमारे लिए।
द थिंग विच मैटर्स आगे हम पढ़ने वाले हैं। तो इसी तरीके से the climate of Jammu Kashmir large extent influence mountain surrounded by. अच्छा, द टेम्परेचर ये आपको याद रखना है ग्रेटली मॉडरेट होता है यहाँ का temperature by the mountain of water bodies की वजह से। वाइल Kashmir में मॉडरेट क्लाइमेट होता है, Ladakh में कोल्ड डेजर्ट होती है। Kashmir में मॉडरेट, Ladakh में कोल्ड, और extreme temperature with extreme temperature होता है कहाँ, Ladakh में। And Jammu is sub tropical region where abundant sunshine और हॉट टेम्परेचर होता है जम्मू में। Ladakh की बात करें, Ladakh is the coldest place of Jammu and Kashmir. The climate जो ड्राइवर क्लाइमेट होता है, the place is long and serve winter with the temperature going down more than 40 degree below zero चले जाता है। Dras in Ladakh is the coldest place, याद रखिएगा द्रास Ladakh की कोल्डेस्ट प्लेस है। Due to heavy snowfall Ladakh remains cut up major part of the year, सालों साल कट रहता है Ladakh क्योंकि बर्फ पड़ती है बहुत। The night temperature usually remains below zero from September to May, below zero रहता है। The temperature in the summer however 45 degree तक पहुंचता है, एक्सट्रीम हॉट। तो ये था Ladakh. Kashmir की बात करें, ये बेस्ट क्लाइमेट है वहाँ पर। सब आपको पता है Kashmir एक सब इंडिया की सब नंबर वन टूरिस्ट डेस्टिनेशन है पूरे इंडिया में। It has four clearly democratic चार सीजन है वहाँ पर, जैसे कि the temperature in winter may go down 15 degree Celsius, while as the plain have comparatively better temperature 5 to 8 degree. The month of July is the hottest, hottest जो है मंथ वो जुलाई का होता है Kashmir में, और गोइंग अप 30 डिग्री तक जाता है। और in the plains while the upper reaches remain comparatively cooler, heat of chinar tree से वो ठंडा ही रहता है। अच्छा, एंटम और स्प्रिंग समर में क्या होता है, warm to cool night, the valley receives rain during the spring season. ये Kashmir का था। जम्मू की बात करें, सब ट्रॉपिकल रीजन है, याद रखिएगा जम्मू क्या है, सब ट्रॉपिकल रीजन है, क्लाइमेट अलग अलग होता है। यहाँ पर क्या होता है, एक पंजाब के साथ सिमिलर क्लाइमेट है हमारा। द समर और हॉट और rainy season, winters are cool. The mountain range experience weather similar that the Kashmir. The the region receive receive snowfall, snowfall the region receive snowfall, these region जो माउंटेन रेंजेस हैं जम्मू के वो स्नोफॉल लेते हैं। While the plain receive the light heavy rainfall ही होती है प्लेन्स एरियाज में। Seasonal winds originated from the Mediterranean Sea also influence the weather of the division. अच्छा, temperature dips during the rainy season, however the humidity, humidity बड़ी रहती है वहाँ पर, मगर बारिश से टेम्परेचर गिरता है लेकिन ह्यूमिड रहता है। Jammu is the hottest of the, Jammu सबसे हॉटेस्ट है तीनों डिवीजन्स में। The average temperature during the peak of 38 degree से ऊपर जाता है। अच्छा, mountains and their pass passes, mountain जो है स्पेशल ज्योग्राफी इंपॉर्टेंस है Jammu and Kashmir. Kashmir valley high mountain से घिरा हुआ है, नैरो जॉर्ज एट बारामूला में। अच्छी तरीके से there are Shivalik hills toward the south and very lofty north में, peaks with the covered snow. अच्छा, वॉल्केनिक माउंटेन्स भी हैं स्टेट में, कभी सुना ही नहीं, अभी आगे देखते हैं। They have cause havoc in the Kashmir, पुराने ज़माने में उनने बहुत तबाही उठाई हुई थी, डरा दिया था लोगों को। अच्छा, देखते हैं सबसे पहले माउंटेन काराकोरम माउंटेन, जिसकी हाइट है eight six one five metres point seventeen metres और रेंज है इसका Kunlun ranges. Both these mountain lie in the north and north east of the state of separate it from the Russia से, हमें रशियन से और तुर्किस्तान और तिब्बत से सेपरेट करता है ये काराकोरम माउंटेन। हमें नेचुरली डिफेंस बना हुआ है कैरो एक साइड से, तभी ज़्यादातर अटैक पाकिस्तान वाली साइड से होते हैं और चाइना थोड़ा सा पीछे से, तो हमें इन्होंने फिर नेचुरली है ये border. In the north west Hindu Kush range continues toward the Karakoram range. यहाँ पर हमें के टू पीक मिलती है, the second highest peak in the world. Two lofty peaks जैसे Gasherbrum and Masherbrum is also lie there. आपको कुछ भी आ सकता है ऑब्जेक्टिव। फिर आती है Zanskar range, it is about six hundred metre अब means above sea separate Indus valley from the Kashmir. It prevent south west cold wind from the reaching Kashmir. फिर Nunkunt range, it lies between Ladakh and Kashmir border and, and it is seven zero five one metre above sea level to its south east situated Kullu and the north west situated in the Kargil and Ladakh. फिर आता है Nanga Parbat range, the range spreads in Gilgit. Its height is eight one zero seven six eight metres above sea level and utterly devoted, devoted of vegetation. यहाँ वेजिटेशन वगैरह इट वाज नहीं है। It was conquered Italian mountain in 1954। There is now under the unlawful possession of Pakistan के अंदर है ये अभी। फिर आती है Harmukh mountain, this is a range of Himalayan situated in the height of five one four one three metres above sea level towards the Bandipora, Bandipur between the river Jhelum और कृष्ण गंगा वैली में आपको मिलेगा ये। उसके बाद Burzil mountain, it bifurcate Kashmir and Ladakh into which Burzil pass is situated in the height of three two zero zero metres above sea level. फिर Amarnath mountain, this is a famous holy Amarnath के हाइट ऑफ five three seven two, objective आ सकता है यहाँ से, metres above sea level with thousand pilgrim visit every years of Rakshabandhan. They have pass Mega Guns pass on their way to Shri Amarnath. अच्छा, गवासरन जो is situated in the Lidder valley towards Pahalgam on its lies famous glacier Kolihi. तो ये था अमरनाथ माउंटेन के बारे में। फिर तोशिमादन, तोशिमा जो है four two seven zero metres और Kajinag three seven double zero metres mountain lie in the inner Himalaya. They remain clad in snow throughout the year, but during the summer when the snow melt the water flows. फिर आता है Apharwat, the mountain spread through the Gulmarg valley, the famous spring of its peak from which the Nula Nanga comes out, Nula Nagal comes out the flow during the down in the Wular lake. इस तरीके से पीर पंजाल रेंज जैसे कि मैंने बताया, it's spread Kashmir valley from the outer Himalayas and two six two one kilometre, its length is fifty kilometre, breadth. Famous Banihal pass lies in the shape of tunnel in the peak, it remains covered in the snow during the winter and it's impassable. Now its height is two two zero metre above sea level and Johar tunnel has been constructed. फिर आती है shiwalikrange, इस, आ, वो मिडिल माउंटेन स्टेट ऑफ छः सौ पंद्रह सौ मीटर। हम वॉल्केनिक माउंटेन, वन वॉल्केनिक पीक थी सोयामाजी जो इस सिचुएटेड थी north Machipura Handwara at the other Kirwa peak lies in tehsil Pahalgam which is dead so far, जो अब खत्म हो चुकी। The former और continue eruption lava for the thirteen month during nineteen thirty four of. अच्छा, आ, आ, आपको पूछा जाएगा on which hill the Vaishno Devi Mandir is located, वो त्रिकुटा हिल पर। Which one of the longest river of the J and K U T, longest river जो है हमारी जे एंड के की वो है चिनाब रिवर, याद रखिए ऑब्जेक्टिव आ सकता है।
rivers and lake की बात कर रहे हैं हम, लॉन्गेस्ट रिवर चिनाब मैंने बता दिया आपको। अच्छा, most of the rivers of state है ओरिजिन इन हिमालय से सारी रिवरें आती हैं, ओरिजिन उनका वहीं से होता है। झेलम रिवर जो is the sole important river in the Himalayan mountain range, runs across the Kashmir river, Kashmir basin पे झेलम चलती है। तवी, इंदस और चिनाब और Ravi are the other important river crossing the state, वो भी हमारे स्टेट में चलती हैं। तो याद रखिएगा ज़्यादातर हमारा ओरिजिन हिमालय से है, Kashmir, Kashmir में झेलम रिवर चलती है और बाकी देख लीजिए, आगे देखते हैं। The longest river in the state of Jammu and Kashmir है चिनाब, जैसे कि मैंने बताया, उसके बाद झेलम और Indus. All these rivers have head water, कहाँ से निकलती है? हिमालयन माउंटेन रेंज से। Ganga and Yamuna are the two great rivers of India, also have the source of same mountain. The Indus river has source of Mansarovar lake situated in the Tibetan territory. फिर इंदस रिवर की बात करें, वो ट्रांस हिमालयन रिवर कहाँ से ओरिजिनेट, मानसरोवर लेक से, तिब्बत से होती है शुरू। ये देख लीजिए अल्टीट्यूड कितना है उसका, 4200 मीटर्स। और Indus river feature extensively in modern itinerary transverse territory of Kashmir. अच्छा, फिर आती है Markha river. The Markha river flows to the Ladakh in India. फिर Jhelum river, the river runs in extensive district across Jammu region and ultimately pours into the Indus river. The water river contain lot of mud and it is popular travel destination, particularly in the nine historic bridges on it. Among the five rivers of Punjab, it is the longest stream and transfer the Jhelum district. तो ये देख लीजिए आप। फिर चिनाब रिवर जिसे मैंने बोला लॉन्गेस्ट रिवर, फिर फिर Dras river, Doda river, Doda river के बाद Suru river, Singhu river, Ravi river, Nubra river, Neelam river, Shyok river, Tawi river. इसी तरीके से lakes in Jammu and Kashmir. मैं तेज़ इसलिए चल रहा हूँ क्योंकि टाइम कम है हमारे वीडियो के पास। फिर आते हैं कुछ मेजर lakes, ये देख लीजिए आप। आ, सबसे पहले the Dal Lake is the second biggest lake in the, दूसरे नंबर पे डल लेक आती है, फेमस हाउस बोट्स वगैरह होती हैं। फिर Manasbal lies in the distance of thirty kilometre from Srinagar, the summer capital of state. Wular lake की बात करें, the biggest fresh water lake of the country, ये ऑब्जेक्टिव आता ही आता है वुलर लेक के बारे में। Situated in the Bandipora district and the lake is popular adventure sports. फिर Manasbal lake is popular breathtaking area, is the deepest lake in the Kashmir basin, located sixty two kilometres. Mansar lake is another famous Mansar lake जो जम्मू में। अच्छा, ग्लेशियर की बात करें, सबसे पहले आते हैं बुतरा ग्लेशियर। आ, याद रखिएगा आप ग्लेशियर से ऑब्जेक्टिव कैसे आएंगे, कैराकोरम आपको पूछा जाएगा बुतरा ग्लेशियर किस रेंज में, Karakoram range, Kundu Pin glacier, Hispar glacier, Biffo glacier, Baltoro glacier और ये दाइमार ग्लेशियर, और ये किसमें, ये भी कैराकोरम है। और सियाचिन ग्लेशियर जो है एलओसी बिटवीन इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, क्लोज टू चाइना बॉर्डर के है कैराकोरम रेंज। अच्छा, सियाचिन ग्लेशियर की बात करें, is located in the eastern Himalayan and about thirty two point four two one two two six north seven seventy seven इतना, just north east point of the where the line the control between India and Pakistan ends. At seventy six kilometre long it is the longest glacier of the glacier in the Karakoram में लॉन्गेस्ट ग्लेशियर है and second longest in the world non polar area. Objective आ सकता है, याद रखिएगा। सियाचिन ग्लेशियर इसलिए फेमस है, न्यूज़ में भी आता है क्योंकि highest battle ground on earth है, where India and Pakistan have fought intermittently since तेरह April nineteen eighty four. Both countries maintain permanent military presence in the region of height of six thousand metres, twenty thousand feet.
फिर बायफो ग्लेशियर जो है ये कहाँ मिलता है आपको? ये कैराकोरम रेंज पर। Baltistan area of Ladakh can be approach via Skardu and Ladakh. तो इसी तरीके से Bulturu glacier located in the central Karakoram range, ये कहाँ मिलता है? It's the second largest glacier in the Himalaya range और ऑब्जेक्टिव साइज फ्रॉम 62 किलोमीटर ऑब्जेक्टिव आ सकता है। Hispar glacier is a 49 kilometre long glacier of the Karakoram mountains. फिर Nubra glacier, Nubra glacier is the Uh, this Nubra glacier is situated on the Karakoram range, south slopes, and these are present in the Ladakh region of Jammu and Kashmir. This one is the largest glacier and is situated in the huge appreciates, uh, architectures uh, has been rigged, uh, ringed throughout the towering peaks. Moreover, it is, uh, it, uh, it will be giving rise to the Nubra River flowing Shyok River. तो गाइज़ ये थे हमारे कुछ पीक्स के बारे में, आपको इनमें से ऑब्जेक्टिव्स निकालने हैं। तो ये था अबाउट थोड़ा सा थ्योरी के बारे में। हम अगली वीडियो और ऑब्जेक्टिव्स लेकर आएंगे ताकि आपके, अ, जो डाउट्स वगैरह हैं और ज़्यादा क्लियर हो जाएँ। तो ये था geographicalstructure. Geographicalstructure के बाद लगभग हमने geographicalstructure के बाद हमने इसके प्लेन्स एरिया physiography बताया, physiography के बाद rivers, lakes और ग्लेशियर भी बताए। तो आपको हमने इसमें ऑब्जेक्टिव्स भी डाले थे। आगे हम और ऑब्जेक्टिव्स लाएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा प्लीज़ हमें ज़रूर कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। आपके कुछ डाउट्स हैं वो भी कमेंट करके बताइए ताकि हमें पता लगे आपके क्या डाउट्स हैं और उसी तरीके से हम आगे लेकर आएँ। तो इस ज्योग्राफिया पे हम और ऑब्जेक्टिव लेकर आएंगे। तो इसी तरीके से अब हमारा जो पहले सब यूनिट में बचता है रिली-, अ, रिलीजन खाली, उसके बाद सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल बचता है हमारा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के बाद हमारा बचता है लगभग इंडस्ट्रियलाइजेशन और इकोनॉमिक डेवलपमेंट और इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन और क्लाइमेट। ये सारा हम अभी कर लेंगे आगे। हमारे साथ बने रहिए और जितने ज़्यादा हो सके लोगों को शेयर कीजिए, हेल्प कीजिए सबकी, और बिल्कुल हमारे चैनल के साथ बने रहिए। और, अ, सबसे पहले हम thank you करना चाहेंगे आपको, हमारे जो, अ, 1000 सब्सक्राइबर हो चुके हैं, हमें और हेल्प कीजिए, हमें बढ़ाइए आगे। हम आपको फ्री में बिल्कुल देना चाहते हैं, कुछ नहीं। थैंक यू गाइस, प्लीज़ बने रहिए।
I have you.